आज भारती टीम ने साउत अबरिगा को टीटवेंटी वर्लकप दोजार 24 के फाइनल मुकाबले में हराने के बाद जहां 13 साल बाद अपने नम ICC की ट्रोफी की वहीं भारती टीम के उपकप्तान हार्दिक पांडिया यह जीत के बाद बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए इस जीत के जश्ट में जहां भारती टीम के सभी खिलारी रंग चुके थे वहीं भारती टीम के उपकप्तान हार्दिक पांडिया रोई शर्म और विराट कोली की आखों में हमें आंसू देखने मिले क्योंकि यह तिनों वही खिलारी है जिन्होंने 2019 के वर्लकप के सेमी और साथ इसाथ दोजार टेस्ट के फाइनल मुकाबले की हार को महसूस किया था और वैसे भी हार्दिक पांडिया के साथ हाल ही में जो बीत रहा था जो सभी फैंटोंस को ट्रोल कर रहे थे वह हार्दिक पांडिया तो महसूस कर ही सकते हैं वैसे भारतिये फैन के रूप मे सबी चाहते थे कि विराट कोली रोई श्रमा एक टोवी तो जुरूर डिसर्व करते ही है वही साथ इसाथ हार्दिक पांडिया भी यह डिसर्व करते थे और आज आखिर कारिया तीनों खिलाडियों का सपना पुरा हुआ यह पुरी भारतीय टीम का सपना पूरा हुआ